नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल jobs wale bhaiya में और मैं फ्रेंड्स shivam thakur बात करेंगे फ्रेंड्स टेक्निकल स्टूडेंट्स के लिए, यानी कि आईटीआई हो या Diploma या बीटेक हो, उनके लिए काफ़ी अच्छा मौका है। Uttar Pradesh metro rail corporation limited की तरफ से कुछ पदों पे ऑनलाइन आवेदन भर्ती निकाली गई है। इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है, तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी डाउट आपका सारा डाउट जो भी है वो क्लियर हो पाए। और फ्रेंड्स बात करेंगे कि ये गवर्नमेंट है या प्राइवेट है, तो आपको इसका फर्स्ट लाइन में ही ये स्पष्ट किया हुआ है कि Lucknow metro rail corporation is a fifty fifty joint owned company of government of India and government of Uttar Pradesh has been reconstituted as per approval of the government as single SPV by researching it as Uttar Pradesh Metro Rail Corporation Limited. मतलब कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारतीय भारत सरकार और उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का ये ज्वाइंट वेंचर है। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट इसमें मिला हुआ है और काफ़ी अच्छी हैंडसम सैलरी आपको मिल जाएगी। और ऐसा नहीं है कि आपको बीच में निकाल दिया जाएगा और कोई भी कॉन्ट्रैक्चुअल नहीं है ये। ये आपका जो जॉब होगा हंड्रेड परसेंट सिक्सटी ईयर तक आप लोग कर सकते हैं, साठ साल तक कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से बताते हैं। तो इसमें जो फ्रेंड्स जो सबसे पहले बता दें कि इसका जो डेट है, ऑनलाइन का डेट कब से कब स्टार्ट होगा, ये सबसे ऊपर मेंशन किया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि तीन मार्च से लेके date of issue of notification, इसका जो फ्रेंड्स तीन मार्च को ही नोटिफिकेशन इशू हुआ है और ऑनलाइन आप लोग इसका स्टार्ट कर पाएंगे ग्यारह मार्च से आप लोग इसका ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे और दो अप्रैल तक कर सकते हैं। ठीक है, दो अप्रैल तक आप लोग को कंप्लीट कर लेना है। और उसके बाद आपका एग्ज़ाम डेट भी यहाँ पे निकाला गया हुआ है, यानी कि जो एग्ज़ाम डेट है फ्रेंड्स सत्रह अप्रैल को आपका इसका एग्ज़ाम हो जाएगा और इसका जो एग्ज़ाम का जो एडमिट कार्ड है वो फ्रेंड्स आप लोग दस अप्रैल से डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, ये क्लियर हो गया। बात करते हैं कौन से कौन से पोस्ट हैं, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहने वाली है और कितने पैसे आपके लगने वाले हैं इसको आवेदन करने के लिए। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला पोस्ट फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि असिस्टेंट मैनेजर ऑपरेशन, यहाँ पे आप देख सकते हैं ई जीरो वन। इसका जो सैलरी है और वो आपको दिखा रहा है फ्रेंड्स यहाँ पे पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार, यानी कि आपकी जब रिटायरमेंट होगी तब तक आपकी सैलरी एक लाख साठ हज़ार तक हो चुकी होगी। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पे सैलरी, हैंडसम सैलरी आप लोग को मिलेगी। और यहाँ पे जो इसका क्वालिफिकेशन है आप बीटेक वाले यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। देखिए बीई या बीटेक, इलेक्ट्रॉनिक या इलेक्ट्रिकल या फिर आपका इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन हो तो वो लोग यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे कम से कम सिक्सटी परसेंट मार्क्स अगर आप जनरल ओबीसी हैं तो आपको यहाँ पे होना पड़ेगा और fifty percent marks S C S T के कैंडिडेट्स कर सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ क्लियर करना चाहेंगे फ्रेंड्स, अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तभी आपको यहाँ पे आरक्षण का फ़ायदा मिलेगा। बाकी जो भी कैंडिडेट हैं अदर स्टेट के, उनको यहाँ पे एज ए जनरल ट्रीट किया जाएगा, यानी कि वो साठ परसेंट उनके लिए अनिवार्य है। और जो एज का यहाँ पे जो निर्धारण किया हुआ है इक्कीस से अट्ठाईस साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, जनरल कैंडिडेट। और बाकी जो है फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश के ओबीसी एससी एसटी हैं तो उनको age relaxation government of India यानी कि एससी के लिए पाँच साल का और ओबीसी के लिए तीन साल का छूट यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, और बाकी सारे पोस्टों में यही कंडीशन फॉलो होगा, तो मैं बार बार ये चीज़ नहीं बताऊंगा, आपको समझना है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट पोस्ट है station controller cum train operator. यहाँ पे जो सैलरी है फ्रेंड्स वो है तैंतीस हज़ार से सड़सठ हज़ार तीन सौ और यहाँ पे जो पदों की संख्या है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक सौ छियासी पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगा गया है। तो काफ़ी अच्छी अच्छा चांस है, अगर कोई यहाँ पे तैयारी करके जाता है तो काफ़ी अच्छा चांस है यहाँ पे जॉब लगने के लिए। तो अभी देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या मांगा गया है, क्वालिफिकेशन थ्री इयर्स Diploma, यानी कि पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग मांगी गई है यहाँ पे। इलेक्ट्रिकल हो या इलेक्ट्रॉनिक्स हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन हो, ये ब्रांचेस के जो भी स्टूडेंट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। बाकी जो मार्क्स का कंडीशन है साठ परसेंट जनरल और पचास परसेंट एस सी एस टी के लिए, ठीक है। और यहाँ पे भी जो एज का निर्धारण किया है वो इक्कीस साल से अट्ठाईस साल तक होना चाहिए। उसके बाद फ्रेंड्स अगली पोस्ट के लिए देखते हैं maintainer इलेक्ट्रिकल, फिर maintainer सिग्नल एंड टेलीकॉम, उसके बाद maintainer सिविल। तीनों की सैलरी फ्रेंड्स उन्नीस हज़ार पाँच सौ से उनचालीस हज़ार नौ सौ, यानी कि अच्छी सैलरी है आप लोगों की। <clears throat> यहाँ पे पदों की बात कर लें तो इलेक्ट्रिकल के लिए बावन पद, maintainer के लिए, उसके बाद फ्रेंड्स सिग्नल एंड टेलीकॉम के लिए चौबीस पद और सिविल के लिए चौबीस पद है। तो यहाँ पे जो आईटीआई मांगा जाएगा maintainer के लिए, आप दिल्ली मेट्रो हो या फिर लखनऊ मेट्रो, maintainer वाले आईटीआई के लिए काफ़ी अच्छा मौका होता है, जो आईटीआई से जिसने किया हुआ है। यहाँ पर ट्रेड बता देते हैं आईटीआई के लिए। इलेक्ट्रिकल के लिए इलेक्ट्रीशियन का ट्रेड आपका होना अनिवार्य है। उसके बाद maintainer सिग्नल एंड टेलीकॉम के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक वाले कर सकते हैं और फ्रेंड्स maintainer सिविल के लिए यहाँ पे देखें तो फिटर वाले कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो एज का है वो इक्कीस से अट्ठाईस साल ही रहने वाला है। और अब देखते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट इसका आगे का क्या प्रोसेस है, आप लोग को एग्जाम कितने स्टेज में देने पड़ेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहला फर्स्ट है फ्रेंड्स असिस्टेंट मैनेजर, उसके लिए बताया गया है the selection methodology will comprises two stages process, written test followed by the document verification and medical examination. आपको जो अगर assistant manager का अप्लाई करते हैं तो दो स्टेप में आपका होगा ज्वाइनिंग, एक रिटन टेस्ट लिया जाएगा और उसके बाद मेडिकल एग्जाम और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। और यही बात कर ले friend station controller cum train operator जो पॉलिटेक्निक वाले थे उनका तीन स्टेज में होगा। यहाँ पे बताया जा रहा है रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद साइको टेस्ट होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन आपका हो जाएगा, ठीक। उसी प्रकार maintainer की बात कर ले तो फ्रेंड्स maintainer का भी यहाँ पे आपका जो है वो the selection methodology will be comprise two stages में होगा, रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल हो जाएगा। तो कोई लंबा प्रोसेस नहीं है, आराम से आप लोग यहाँ पे बिल्कुल आवेदन करें। और एग्ज़ाम सेंटर्स यहाँ पे फ्रेंड्स ओनली यूपी में ही होंगे, आप देख सकते हैं। बाहर के स्टूडेंट हैं उनको ये जानना ज़रूरी है कि जहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, इसका जो एग्ज़ाम सेंटर होगा वो यूपी के मेन मेन शहर में ही होगा, ठीक है। और नेक्स्ट के लिए बात करते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कि कितने पैसे आप लोग के लग जाएंगे। तो यहाँ पे वो क्लियर किया हुआ है कि OBC and general candidates are required to pay non refundable fee of five hundred ninety rupees, यानी कि पाँच सौ नब्बे रुपये लगने वाले हैं अगर आप ओबीसी या फिर जनरल कैंडिडेट हैं तो। बात करेंगे फ्रेंड्स अदर स्टेट वालों के लिए, वो किसी भी कैटेगरी के हों उनका पाँच सौ नब्बे ही लगेगा, क्योंकि वो जनरल कैटेगरी में ही आवेदन कर पाएंगे। और वहीं बात कर लेते हैं फ्रेंड एस सी एस टी के लिए, तो वहाँ पे दो सौ छत्तीस रुपये लगने वाले हैं अगर वो यूपी से बिलोंग करते हैं तो, ठीक है। और इसका जो आवेदन होने वाला है फ्रेंड्स फुल्ली ऑनलाइन होने वाला है। जो इसका वेबसाइट है मैं आपको दिखा देता हूँ, U P metro rail dot com, ठीक है। एकदम यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा W W W dot U P metro rail dot com पे आप लोग को जाके इसका आवेदन कर लेना है। आवेदन का जो तिथि है फ्रेंड्स वो मैंने क्लियर कर दिया हुआ है कि ग्यारह तारीख से आप लोग आवेदन कर पाएंगे।
और उसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं कि आगे आप लोग को क्या प्रोसीजर है इसमें। तो जो भी उत्तर प्रदेश के निवासी हैं उनको यहाँ पे आर्थिक रूप से अगर ई डब्ल्यू एस है यानी कि जनरल में उनको दस परसेंट आरक्षण चाहिए तो ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट सबमिट करना पड़ेगा। और एस सी एस टी वालों के लिए यहाँ पे एनेक्सर वगैरह दिया हुआ है। pdf के लिए आप लोग चाहते हैं तो ज़रूर telegram लिंक से जुड़ जाइएगा हमारे ग्रुप से, ताकि आपको जो भी भविष्य में अपडेट आता रहे वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। pdf वगैरह वहाँ से आप लोग आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो फ्रेंड्स जो भी जैसे कि मैंने जितनी क्वालिफिकेशन डिटेल बताई है, इसमें फ्रेंड्स एक कंडीशन है वो आप लोग को बताना काफ़ी ज़रूरी है कि अगर आप लोग ज्वाइन करते हैं तो इसमें कुछ बॉन्ड भरना पड़ेगा आपको। अगर उस दौरान अगर आप छोड़ते हैं तो वो पैसे आपके नॉन रिफंडेबल होंगे। उसका जिक्र कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि cost of training and security bond, यहाँ पे ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। The candidate selected for the executive of non and non-executive post will have to deposit cost of training through demand draft in the favor of Uttar Pradesh Metro Rail Corporation Limited before joining in UPMRC। ठीक है, उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन में ज्वाइनिंग से पहले आपको एक बॉन्ड भरना पड़ेगा। जैसे कि देखिए एग्जीक्यूटिव पोस्ट था सबसे पहला, उसमें आपको जो बॉन्ड है वो है चौरानवे हज़ार चार सौ रुपये का। और वहीं बात कर लें सिग्नल एसिड एंड maintainer वालों के लिए, तो यहाँ पे फ्रेंड्स इकतालीस हज़ार तीन सौ और maintainer वालों के लिए तेईस हज़ार छः सौ रुपये का यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लाइन लिखी हुई है कि the candidate selected for the executive post will have to execute a security bond of three lakhs plus GST to serve the corporation of minimum period period of three years. तीन साल से पहले अगर आप छोड़ते हैं तो आपको तीन लाख रुपए आपको यहाँ पे नुकसान लगने वाले हैं। वो एग्जीक्यूटिव पोस्ट यानी कि पहले नंबर पोस्ट की बात कर ले बीटेक वालों के लिए, वहीं पॉलिटेक्निक वालों के लिए बात करते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे डेढ़ लाख रुपए आपको कॉस्ट लग जाएगा अगर आप तीन साल से पहले ये जॉब छोड़ते हैं तो। और वहीं maintainer वालों के लिए फ्रेंड्स पचहत्तर हज़ार रुपये यहाँ पे लग जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे जो ये चीज़, ये कॉस्टिंग है, ये ट्रेनिंग की है, आपको ये खुद से उठाना पड़ेगा, बियर करना पड़ेगा। और बाकी जो ये तीनों कॉस्ट हैं ये आपको बॉन्ड भरना पड़ेगा। अगर आप तीन साल से पहले छोड़ते हैं तो आपको यहाँ पे ये खुद से भरना पड़ेगा। तो ये इंपॉर्टेंट है। और अगर आप सोच रहे होंगे कि केवल उत्तर प्रदेश मेट्रो में ऐसा है तो ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स। आप बैंक की भी जॉब करेंगे या फिर बहुत सारे कहीं भी जॉब करेंगे तो वहाँ पे कुछ सिक्योरिटी बॉन्ड आजकल लग जा रहा है, तो इसको देख के घबराइएगा नहीं। तो इंतजार करिए फ्रेंड्स मैंने किसी नए वीडियो का किसी नए इन्फॉर्मेशन के साथ। चैनल पे पहली बार है तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा। इंतजार करिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो का, तब तक के लिए धन्यवाद।